परम सनमान्यो गुरुरु गुरु खाल्सा सा संगजी वाहिगुरु जी का खाल्सा वाहिगुरु जी की फते। राम पजनी नाम दी एक बीबी सी उसदे मावाप गुर्सिक सन पर कालवा सोच के सन एसलिए ओहो इकली रह गई सी। उसदा वया पामे उसदे मावाप ने किता सी पर किता सी पुले खे नाल। एस करके एह बीबी एक एहोजे कराने वेच व्याई गई जित्थे ओदा सौरा प्रवार सकी सरवर्दा पुजारी सी ते नडी मार भी सी। एक भी जी एस करदा सत संगी नहीं सी। उस बीबी दे सामने बहुत बड़ी ओकड़ पेश आई। एक पासे गुरु सहब ते गुरु जी दी सिखे नाल प्रीथ सी ते दुजे पासे पती दे सौरे सासनाल समाजिक संबंध ओ किसनों छटे ते किसनों रखे। उसने पती देव ते सास सौरे नों बहुत समझाया कि उस दे जीवन वेच रुकावटा ना पाओ पर उहो ना मनने। उना ने बीबी नों कहा ना तू बाणी पड़ सकदी हैं ते ना गुरु क्या नों मिल सकदी हैं। तू हुके ओते आगतर नी है ते हुका त्यार करके सानू देना होएगा। करपाण ते किशारा असी तन्नों रखन नी देना। ऐसीयां पुबंदियां लाइयां के ओहो बहुत दुखी होई। इस तरह कई देन रोंदी रही। आखिर वही गुरु ने उसनू बाल बक्षया ते उसने हौसले नाड प्रतिग्या कीती के पामे मेरे टुकडे टुकडे करदेन। एह प्रतिग्या करके उसने सर्वरिया नाड macht करना शुरू कर दता। उसनू हुके उते आगतार नवसते जोदो आख्या गया ता उसने जवाब दे दता। जे अगे होके हुका नेड़ कीता ता उसने सोटा मार के तोड़ दता। एस गुसे विच उसदे पती ने उसनू बहुत कुटेया। मार खाके भी राम पजनी ने राम नू ना छटेया। दो दन पुखीत रहाई सतना वाहगुरु जब दी रही। वाहगुरु ने ओधा सिदग देखके ओधी सहता कीती। अंडणा ग्वांडणानू प्रेयर के ओधे कोड लेके आंदा। जीना ने राम पजनी दे साथ सोरे नू बहुत माड़ा चंगा आख्या। ते शर्मिंद्या कीता। एस तरा पूरा साल राम पजनी लड़ाई गुरु साहब जी दी शर्नापु जी उसने रो रोके सारा हाल दसेया। जदो ओह अपने दुखा दी कहानी दस रही सी। ता ओस वले पाई राम सेंग जी वी ओथे बैठे सन। पाई जीने बीबी नू होंसला दिन्दया होया केहा। पुत्री चिंता ना कर। वाहगुरु कॉल करने पैसन ते आंतनों तरम दी ही जया होई सी। सुन तेनों कथा सुनों दे हां। कर्मा बाई दा पती नहीं सी चौदा के उस दी इस्तरी ठाकरां दी पूजा करे। ठाकरां दे समने नचे ते गावे ते सादू समागम वेच जावे। इस तरा ओहो उसनू हर तरा न राज ने फैसला कीता के ओह कर्मा बाई नू शेर कोड़ों मरवाद अवे। ए सोच के उसने पुखा शेर उस दे रावे छड़ जता। शेर अपनी खुराक लब रहा सी के कर्मा बाई गोली समेत सादू समागम वलों आ रही सी। उस दी दासी ने दूरों देख लिया के अ आण उपर चोके देख्या, ते परसनता नाल के हा, मेरे तानपाग मैं बलिहारी जामा, मेरे पगवान्ने मेनू दर्शन दिते हान, आज मैं निहाल हो गई हा, नी सयो मैं निहाल हो गई हा, यों आख दी हो योहो काली नाल अगे वदी, हाथ वे जो फुलां दी माला सी, ओह माला उस शेर दे गलवेच पोण वास्ते, अगे वदी, जाद कर्मा भाई शेर दे कोल पुझी, ता खलोते होई बबर शेर ने, अपनी तोन नीवी कर जती, कर्मा भाई ने फुलां दी माला शेर दे गलवेच पाजती, ओदे पैरनु हाथलाया, ते उस दी आर्ती कीती, न चोप चाप खलोता रहा, ते कर्मा भाई वाल वेखदा रहा, जदो कर्मा भाई नाच नाच के ठाक गई, ता शेर आपे ही एक पासे तोर गया, इस कोतक नू राजे दे आदमी वेख रहे सन, ओनाने सारी हकीकत जाके, अपने मालक नू दसी, ते उस दा मालक ए वारता सुन के बड़ा प्रसान होया, ते कर्मा भाई नू खोल दे धती, के हो अपनी खुशी ते सुतंतरता नाच पक्ती करे, सो हे पुतरी, एस तरह तेरे पती देवतावी, एक दन तेरी पक्ती दे, शर्दालू होन गे, इसलही तू चिंता ना कर, गुरु सहाब मेर करन गे, पाई राम सेंग जी दे पसों, इस तरह कथा सर्वन करके, राम पजनी नू कुछ होंसला हो गया, दूसरी अचंबे दिगाल ए होई, के राम पजनी दे पती ते सास सोरा, ते होर सारे कर दे, राम पजनी नू लब दे होई, साथगुरु सहाब जी दे दरबार वेच, आप उंचे साथगुरु जी ने सारे उपर दया दृष्टी किती, उप देश नाल ओना दे मन तब दील किते, ते पूरण गुर्षिक बना के, राम पजनी नाल तोर दते, ओ सारी उमर गुरु का रदेशर दालू बने रहे, एस तरह राम पजनी दी उपमा हुंदी रही, ते ओ वड प परवारी होके, परलोक नू गई, एसे परकार शेरू पूरेदा एक अरोडा सिक सी, उसने भी उसे तरह दी बेंती किती, के हे दातार जीयो, मेरी भी फर्याद है, के मेरी वोटी लीला वती, एक मलेश देवास हो गई है, उसने जादू टुने करके, मेरी इस तरह उना अप जन्दी है, जे मैं रोगदा हाता, गुसा करती है, इसलिए तुसी कोई इलाज दोसो, आजी भी यहो मेरे नाल नी आई, उस दी ए फर्याद सुनके, सत्गुरु जी बोले, हे गुर्मुख जन, जादू टुने, सेख उपर असर नी करते, सेख नू चाइदा के स्वेरे होण तु यहों कर, अपने कारजा, सुचे बरतन बेच जालप आके, उस जलनू अगे राके, शिरी जबजी सावदा पाठ करीं, पाठ दे पोग पिछों, ओह जाल उसनू पला दाई, इस तरह पांच देन जालप लोण पिछों, ओह तेरे करों, बाहर पैर ने रखेगी, ओ ओह तेरी ही हो जाएगी, सो इस प्रकार सादगुर साहब जीदा ए बचन मानके, ओह सेख अपने पेंड, शेरू पूरे पहुँच गया, उसने ओसे तरह ही गिता, जिमें सादगुर जेने फ्रमाया सी, जदो तीसरा देन होया, ता ओह मलेश प्रेमी ना लड़ पई, ते च सिख बहुत प्रसान होया, ते सादगुर जीदा जास गोंड लाग पया, तेने महिने पिछों कारवाली नू नाल लेके, शीरी अनांदपुर साहब आया, ते दोवा ने अम्रद छाक लेया, फेर हो जोड़ी पूरन सिख बनके, प्रेम नाल वसन लाग पई, सो प्यारी साह संगा जी, एस तरा सादगुर जी, जदोवी किसे ते किरपा द्रिष्टी नाल ता कदे सन, ता उस दा जनम मरण सावर जानदा सी, ते ओह अम्रद छाक के, एस पावसागरतों पार हो जानदा सी, तान गुरू गोबिंद सिंग जी, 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 तने गुरू गोबिंद सिंग जी तने गुरू गोबिंद सिंग जी होई या पुला चुकांदी खेमा बक्षणी जी दासनों आगया देओ वाहिगुरू जी का खाल्सा वाहिगुरू जी की फते। जरसे के बस्चैनल जीज जी जीज जीज मेंगुरू जीज जी का रेसी जीजरू जी जीजए जीज खुância हैं कि अटेखलू लागया देखलों बुला हैुरू जीज जीजए शु घटेत में द Бог मैं एंट जीजएगू?